Karele ki sabzi तो आपने बहुत बार बनाई और खाई होगी, लेकिन अगर एक बार इस तरीके से बना लेंगे ना तो वाकई में इसका कड़वापन भूल जाएंगे। अगर आप भी मेरी तरह सर्दियों की सब्जी से बोर हो चुके हैं तो गर्मियाँ शुरू हो रही हैं धीरे धीरे और उसके साथ शुरू हो चुकी हैं गर्मियों की सब्जियाँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी गर्मियों की सब्जियां, जिनमें स्टार्टिंग करते हैं हम सबसे पहले करेले से। करेले जिसे बनाने का प्रोसेस बहुत लंबा कर देते हैं और साथ में ही उसे थोड़ा सा कड़वा कर देते हैं, लेकिन आज मैं प्रोसेस को यानी कि तरीके को भी छोटा करूंगी और जो Karele ki sabzi है उसे बिल्कुल भी कड़वा नहीं होने देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं कड़वे Karele ki sabzi को बहुत ही टेस्टी और आसान बनाना। Karele ki sabzi को बनाने के लिए सबसे पहले हमें करेलों को अच्छे से धोना है, वॉश करना है, क्लीन करना है, क्योंकि जो karela है इसका कवर है, इसको हम यूज़ करने वाले हैं सब्जी में। कहते हैं सबसे ज़्यादा ताकत इसके छिलके में ही होती है, तो जो भी इसमें फ़ायदे हैं, चीज़ें हैं, वो सब हम यूज़ करने वाले हैं सब्जी के अंदर। तो हम इसके छिलके को नहीं उतारेंगे, इसलिए इसे अच्छे से क्लीन करेंगे और क्लीन करने के बाद हम इसे कट करेंगे। इतने ही हम साथ में क्या कर लेते हैं कि कढ़ाई रख लेते हैं जिसमें हम डाल देंगे तेल, जिससे कि हम इतने कटिंग करें इतने जो तेल है वो भी गर्म हो जाए करेले के लिए। और यहाँ पे हम जो करेले को है गोल गोल कट करेंगे इस तरीके से, ज़्यादा मोटा नहीं रखना है पीस, थोड़ा बारीक ही रखेंगे। अगर कोई पके हुए बीज हैं करेले में तो वो भी आप बाहर निकाल लीजिए। साथ में ही हम प्याज हैं इन्हें लंबे स्लाइसेस में कट करेंगे। अब देखिए जो तेल है इतने अच्छे से गर्म हो चुका है, तो जो हमने करेले कट करके रखे हुए हैं गोल और पतले साइज़ में, वो हम यहाँ पे तलने के लिए डाल देंगे। करेले डालने के बाद आपको इसे अच्छे से भूनना है। अगर करेले की मात्रा ज़्यादा है आपके पास, यानी कि आपने एक किलो या आधी किलो से ज़्यादा करेले कट करे हैं, तो दो बार में उसे आप तलिएगा, एक बार में नहीं। और लेकिन वो इस तरीके से हो जाने चाहिए, यानी कि अच्छे से आपको ब्राउन दिखने चाहिए करे, करेले। इतने कड़वे आपको जो करेले हैं उनसे जितना भी कड़वापन होता है वो सारा निकल जाता है। आप देखिए यहाँ जो तेल है बिल्कुल ग्रीन हो चुका है, जो भी कड़वापन है वो इस तेल में आ चुका है। तो इस तेल को हम बाहर निकाल लेते हैं क्योंकि तेल की मात्रा बहुत ज़्यादा थी, हमने तलने के लिए डाला था और जो कड़वापन था वो भी इसमें आ चुका है। अब इसमें हम बहुत ही कम मात्रा के अंदर तेल छोड़ेंगे, सिर्फ उतना छोड़ेंगे जितने में हमें जो है जीरा वगैरह चटक जाए। तो बस देखिए ये जो तेल है हमने बिल्कुल कम कर लिया है। अब इसके बाद हम इसे इस तरीके से साइड करेंगे और इसके बाद हम इसमें जीरा लेंगे एक चौथाई चम्मच और वो यहाँ पर इसमें ऐड कर देंगे। ये बहुत, क्योंकि तेल अच्छा गर्म है तो ये बिल्कुल चटक जाएगा जल्दी से। और देखिए यहाँ पे मैं बार बार जो करेले को बाहर अंदर नहीं करूँगी तेल में से, ऐसा नहीं है कि करेले तल लिए और बाहर निकाल दिए उसके बाद हम सारा प्रोसेस वापस से शुरू करेंगे सब्जी बनाने का। जी नहीं, आपको एक ही बर्तन में एक ही बार में ये Karele ki sabzi मिलने वाली है और बहुत ज़्यादा टेस्टी मिलने वाली है। तो देखिए हमने इसी कढ़ाई में तेल के अंदर करेले तले, उसके बाद तेल बाहर निकाल लिया है, फिर उस बचे हुए तेल में हमने जीरा चटकाया और अब ऊपर से हमें डालनी है प्याज। लगभग मैंने यहाँ पे तीन बड़े साइज़ की प्याज लिए हैं जिन्हें पतला और लंबा कट कर लिया है।
चार से पाँच हरी मिर्च लिए हैं जो कट करके इसके अंदर ऐड की है। हरी मिर्च एक बहुत अच्छा टेस्ट देती है करेले के अंदर। कोशिश कीजिए करेले में लाल मिर्च कम और हरी मिर्च की मात्रा ज़्यादा रखी जाए। अच्छे से इसे हम मिक्स कर देंगे करेले और प्याज को। और इसके बाद हमें जो प्याज है ना वो ज़्यादा भूननी नहीं है, बहुत ही हल्की कच्चियाँ रखनी है, यानी कि आपको बस सॉफ्ट करनी है। तो इसमें हम जो सूखे मसाले हैं वो भी डालना शुरू कर देंगे। सबसे पहले लाल मिर्च, हल्दी पाउडर, इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच धनिया पाउडर। इसके साथ हम इसके अंदर ऐड करेंगे नमक स्वाद के अनुसार और लास्ट में हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा गरम मसाला, किचन किंग मसाला ऐड करा है मैंने, और इसके साथ आमचूर। आमचूर बहुत इंपॉर्टेंट है कर, जो करेले हैं उसको बनाने के लिए। और ये सभी चीज़ें इसमें डालने के बाद हम वापस से इसे मिक्स करेंगे, जिससे कि सारा जो ड्राई मसाला है वो सब्जी के अंदर लग जाए। यकीन मानिए मसाला इसके अंदर जाते ही एक बहुत अच्छी खुशबू आने लगती है। और अगर आपको थोड़ा सा भी डाउट है कि करेले कड़वे होंगे तो शर्त लगा लीजिए बिल्कुल भी कड़वे नहीं होंगे और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। इस तरीके से हमें मिक्स करना है सूखे मसाले के साथ सारी सब्जी को और बस ढक्कन लगा के आपको रख देना है लगभग तीन मिनट के लिए। आप बीच में इसे चला सकते हैं एक से दो बार और तीन मिनट के बाद आप चेक कीजिए तो जो आपके करेले हैं वो सॉफ्ट हो चुके हैं, प्याज सॉफ्ट हो चुकी है, मचा मसाला अच्छे से मिक्स हो चुका है और पक भी चुका है। तो हमें इस तरीके से सब्जी हो जाए तब तक इसे ढक के पकाना है। और देखिए ये अच्छे से एकदम बहुत ही खूबसूरत सा कलर भी आ गया है और परफेक्टली हमारी करेले की जो सब्जी है वो तैयार है प्लेटिंग के लिए। तो चलिए प्लेटिंग कर लेते हैं।
करेले के नाम से बच्चे जो हैं वो डर जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है क्योंकि जो करेले हैं वो बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी और झटपट बनने वाली सब्जी है। अगर ये आपके मिथ है कि कड़वे बनेंगे करेले क्योंकि उसकी तासीर कड़वी है, जी नहीं, आप इसने नमक लगा के छोड़ दीजिए, जैसे पुराने टाइम में किया जाता था, करेले को कट करके नमक डाल के धूप में डाल छोड़ देते थे, कड़वापन सारा निकल जाता था और उसके बाद बनाते थे। लेकिन आजकल आप अगर तेल में यूज़ कर सकते हैं तो इन्हें कट करके तल लीजिए और उसके बाद जो हमने प्रोसेस आपको बताया स्टेप बाय स्टेप आप वो फॉलो कीजिए और Karele ki sabzi को बिना नमक लगाए, बिना धूप में सुखाए, ज़्यादा टाइम लिए बिना ही आप बिना कड़वे बहुत टेस्टी Karele ki sabzi बना सकते हैं। और अगर आपको इंस्टेंट टिफ़िन में ले जाने या खाने का मन कर रहा है तो आप इसे तुरंत से बना सकते हैं। आपको बिल्कुल भी वेट या इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं है करेले के कड़वेपन को निकालने के लिए। आपको ये Karele ki sabzi कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। अगर आपको बनाने का तरीका, तलने का तरीका और इसकी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। Reena Kitchen point channel को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए ऐसी ही नई नई टेस्टी टेस्टी रेसिपीज़ को देखने के लिए। और फिर मिलेंगे एक और नई टेस्टी सी रेसिपी के साथ Reena Kitchen point में। तब तक के लिए बाय बाय।